दोस्तों सब्सक्राइब करें क्रिकेट नाइन यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियोस मिले आपको सबसे पहले।
दोस्तों, अगर आप बाबर आजम को एक बेहतरीन बल्लेबाज मानते हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए दूसरे वनडे मैच में पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलियाई टीम को करारी शिकस्त दी। आपको बता दूँ, पहले वनडे में हार के बाद पाकिस्तान ने दूसरे वनडे में शानदार जीत हासिल करके सीरीज में एक एक की बराबरी कर ली। वनडे सीरीज के पहले मुकाबले में पाकिस्तान को शिकस्त देकर सीरीज में बढ़त ले ली थी, लेकिन जब लाहौर में दोनों टीमें दूसरा वनडे मैच खेलने उतरे तो मेज़बान पाकिस्तान टीम ने ब्याज सहित बदला ले लिया। पाकिस्तानी टीम ने तीन सौ उनचास रनों का पीछा करते हुए अपने वनडे इतिहास की ऐतिहासिक जीत दर्ज की। ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को तीन सौ उनचास रनों का लक्ष्य दिया था, लेकिन बाबर आजम और इमामुल हक के हौसले ने ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों को बेहाल कर दिया। छह विकेट से जीत के साथ उन्होंने सीरीज में एक एक से बराबरी कर ली है। मैच में ऑस्ट्रेलिया ने बेन मैकडर्मोट के करियर के पहले शतक और सलामी बल्लेबाज ट्रेविस हेड के साथ उनकी बड़ी शतकीय साझेदारी से आठ विकेट पर तीन सौ उनचास रन का बड़ा स्कोर खड़ा किया था। इसके बाद तीन सौ उनचास रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी पाकिस्तानी टीम की तरफ से फ़खर जमान के अर्धशतक के बाद इमामुल हक और कप्तान बाबर आजम का कहर शुरू हो गया। बाबर आजम और इमामुल हक की पारियों के दम पर पाकिस्तान ने उनचास ओवर में चार विकेट खोकर तीन सौ बावन रन बनाकर जीत हासिल की। लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम पर इस मैच में जितने रन बाउंड्री से आए, वैसा यहाँ पहले कभी नहीं हुआ था। इस मैच में दोनों टीमों ने मिलाकर छह सौ सत्तानवे रन बनाए। इस दौरान दोनों टीमों के बल्लेबाजों ने 18 छक्के और छप्पन चौके जड़े। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बेन मैकडर्मोट ने शतक ठोका और वो इंटरनेशनल क्रिकेट में शतक जड़ने वाले हजारवें क्रिकेटर बने, जबकि पाकिस्तान की तरफ से बाबर आजम और इमाम हक ने शानदार शतक ठोके। मैच में ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाजों ने 10 छक्के और 30 चौके लगाए, जबकि पाकिस्तानी बल्लेबाजों ने 8 छक्के और 26 चौके लगाए। पाकिस्तानी टीम ने इस मैच में तीन सौ उनचास रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए छह विकेट से जीत दर्ज की, वो भी एक ओवर बाकी रहते हुए। ये पाकिस्तान के वनडे इतिहास में सिर्फ उनके मैदान पर ही नहीं बल्कि किसी भी मैदान पर लक्ष्य का पीछा करते हुए उनकी सबसे बड़ी जीत है। पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम ने सीरीज के पहले वनडे में अर्धशतक जड़ा था, लेकिन उस मैच में वो अपनी टीम को नहीं जिता सके थे। लेकिन दूसरे वनडे में तिरासी गेंदों में 114 रनों की पारी खेली, जिसमें 11 चौके और एक छक्का शामिल था। इस धमाकेदार पारी के दम पर उन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान को जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई, बल्कि वो पाकिस्तान के पहले ऐसे कप्तान बन गए जिसने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे में शतक ठोका हो। दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।